हेलो गाइस, तो आज के इस वीडियो में हम कंपैरिजन करने वाले हैं दो इसी स्मार्ट वॉच का, जिसमें दोनों स्मार्ट वॉच इस एंड्रॉइड है, जिसमें ये है S8 ultra Android smart watch जो अभी तक की वायरल एंड्रॉइड स्मार्ट वॉच थी, और इसी वॉच की कंपेयर में आ चुकी है फायरबोल्ट कंपनी की तरफ से आने वाली ड्रीम स्मार्ट वॉच।
पैसा ही पैसा होगा।
गाइस ये दोनों ही स्मार्ट वॉच एंड्रॉइड है, जिसमें हम सिम कार्ड भी लगा सकते हैं, और इसी दोनों स्मार्ट वॉच का हम आज कंपैरिजन करेंगे। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर देना और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। कुछ इस तरीके से हमें इन दोनों स्मार्ट वॉचेस के बॉक्स मिलते हैं, जो ये है S8 ultra Android smart watch जो अभी तक काफी वायरल हुई थी, और ये है जो कुछ दिनों पहले लॉन्च हुई है फायरबोल्ट की तरफ से आने वाली ड्रीम स्मार्ट वॉच। अगर दोनों वॉच के हम बॉक्स को ओपन करते हैं तो s8 ultra में यहाँ पे हमें सबसे पहले मिलता है यूजर मैनुअल। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें दो बेल्ट दिए हैं, एक है ऑरेंज कलर में, दूसरा ब्लैक कलर में, और यहाँ पे है हमारी स्मार्ट वॉच जो कि दोनों ओशन लूप स्ट्रैप है, और इसके नीचे हमें मिल जाता है इसका चार्जिंग केबल। यहाँ पे है हमारी S8 ultra smart watch. Fire Boltt Dream smart watch में भी यहाँ पे हमें सबसे पहले मिलता है यूजर मैनुअल, जो कि वारंटी कार्ड है, मूवी कार्ड है और वार्निंग कार्ड भी है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें मिलता है कुछ इस तरीके से बेल्ट। इस वॉच में हमें एक ही बेल्ट मिलता है। ये है इसका चार्जिंग केबल। उसके बाद यहाँ पे है हमारी स्मार्ट वॉच जो कि है फायरबोल्ट कंपनी की तरफ से। इसे हम यहाँ से निकाल लेते हैं। देख सकते हैं ब्रांडेड स्मार्ट वॉच है तो काफी अच्छी पैकेजिंग भी की है। तो बाकी सारे पार्ट्स को अभी हम थोड़ा साइड में करेंगे। सबसे पहले हम इन दोनों ही स्मार्ट वॉच को बेल्ट के साथ सेट कर लेंगे। दोनों ही स्मार्ट वॉच हमारी रेडी हो चुकी है। गाइस इन दोनों स्मार्ट वॉच की अगर बात करें इसकी बॉडी की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों ही स्मार्ट वॉच में हमें काफी डिफरेंस देखने को मिल जाता है। s8 ultra smart watch में हमें यहाँ पे मेटल बॉडी मिलती है और ड्रीम स्मार्ट वॉच में भी यहाँ पे हमें मेटल बॉडी दी है। दोनों स्मार्ट वॉच में यहाँ पे सिम कार्ड का स्लॉट दिया है और यहाँ पे ऊपर की साइड में इसका माइक दिया है। अगर दूसरी साइड की बात करें तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं दोनों में यहाँ पे ऑन ऑफ का बटन दिया है। गाइस s8 ultra का जो स्पीकर है वो हमें इस साइड में मिलता है और ड्रीम स्मार्ट वॉच में यहाँ पे हमें स्पीकर दिया है। दोनों स्मार्ट वॉच में फुल वर्किंग कंडीशन में क्राउन बटन भी दिया है। दोनों ही स्मार्ट वॉच में यहाँ पे बैक साइड में सेंसर वगैरह भी दिया हुआ है और नीचे की साइड में दोनों में हमें मिलते हैं चार्जिंग पॉइंट। s8 ultra की जो बैक साइड है ये स्क्रू वाली है और ड्रीम स्मार्ट वॉच में यहाँ पे हमें कोई स्क्रू बैक साइड नहीं मिलती है। देख सकते हैं दोनों ही स्मार्ट वॉच एक वाइब्रेट के साथ स्विच ऑन होती है। सबसे पहले फायर बोल्ट वाली स्विच ऑन हो गई और अभी जो ये 4G on हो रही है। वैसे अगर बात करें इन दोनों स्मार्ट वॉच के डिस्प्ले की तो यहाँ पे s8 ultra में हमें नॉर्मल HD display मिलती है और इसके कंपेयर में ड्रीम स्मार्ट वॉच में यहाँ पे हमें IPS HD display मिलती है, जिससे इसके रिजोल्यूशन में भी काफी डिफरेंस देखने को मिल जाता है। देख सकते हैं दोनों की क्वालिटी में भी हमें यहाँ पे काफी डिफरेंस देखने को मिलता है। s8 ultra में 2.02 इंच की बिग डिस्प्ले और ड्रीम स्मार्ट वॉच में भी यहाँ पे हमें टू इंच की बिग डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। गाइस अगर हम बात करें इन दोनों स्मार्ट वॉच की ब्राइटनेस की तो आप देख सकते हैं s8 ultra की जो ब्राइटनेस है वो थोड़ी सी कम है और Dream Smartwatch की ब्राइटनेस एकदम ज़्यादा है, फिर भी यहाँ पे क्वालिटी में कोई डिफरेंस नहीं है। आउटडोर के लिए Dream Smartwatch काफी यूजफुल है। अगर दोनों स्मार्ट वॉच में वॉच फेसेस की बात करें तो s8 ultra में यहाँ पे हमें कुछ ही वॉच फेसेस देखने को मिलते हैं और इसके कंपेयर में Dream Smartwatch में हमें कई सारे वॉच फेसेस देखने को मिल जाते हैं। s8 ultra में एकदम नॉर्मली स्टाइल से फेस चेंज होते हैं और इस Dream Smartwatch में जैसे यहाँ पे मैं फेस को चेंज कर रहा हूँ तो यहाँ पे जो टाइम अपने आप सेट हो रहा है, आप देख सकते हैं। तो ये काफ़ी यूनिक फीचर है। S8 ultra में कुछ इस तरीके से ऐप्स चेंज हो रहे हैं, आप देख सकते हैं। और Dream Smartwatch में ऐप्स जैसे यहाँ पे हम चेंज करते हैं तो काफ़ी स्मूथ तरीके से चेंज होते हैं। देख सकते हैं दोनों में ऐप्स चेंज करने में भी काफ़ी डिफरेंस है। S8 ultra में अगर हम ऐप स्टाइल की बात करें तो यहाँ पे हमें नॉर्मली दो ऐप स्टाइल देखने को मिल जाती है। Dream Smartwatch में यहाँ पे हमें कई सारे ऐप स्टाइल देखने को मिल जाते हैं जो कि आप अपने हिसाब से सेट करके इसे यूज कर सकते हो। और ये जो S8 ultra से काफी स्मूथ भी है। ये दोनों smart watch Android smart watch हैं तो इसके अंदर स्टोरेज भी होना चाहिए। दोनों के अंदर अगर हम स्टोरेज को चेक करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं S8 ultra में हमें लोकल स्टोरेज में सोलह जीबी का टोटल इंटरनल स्टोरेज मिलता है। और अगर हम Dream Smartwatch में स्टोरेज चेक करें तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं टोटली आपको सोलह जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिल जाता है। तो दोनों स्मार्ट वॉच में सोलह सोलह जीबी का इंटरनल स्टोरेज है, जिसमें आप फोटोज वीडियोस के साथ ऐप्स वगैरह डाउनलोड करने के लिए यूज कर सकते हो। जैसे ही ऊपर की साइड से दोनों में स्वाइप करते हैं तो आप देख सकते हैं दोनों में ही यहाँ पे हमें वाईफाई मिलता है, ब्लूटूथ मिलता है, do not disturb का ऑप्शन है, मोबाइल डेटा है, पावर सेविंग मोड है, एरोप्लेन मोड है, लोकेशन के साथ यहाँ पे हमें वॉल्यूम का भी ऑप्शन दिया है। ये जो आइकन है उसे भी हम यहाँ से कम ज्यादा कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, जो कि हम S8 ultra में नहीं कर सकते। S8 ultra smart watch में यहाँ पे हमें सिम कार्ड का स्लॉट दिया है, तो यहाँ पे जो हम फोर जी सिम कार्ड को लगा के इसके अंदर सिम यूज कर सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पे हम Dream Smartwatch में भी सिम कार्ड लगा सकते हैं, जो यहाँ पे हमें सिम कार्ड का स्लॉट दिया है कुछ इस तरीके से। ये भी फोर जी स्मार्ट वॉच है, तो यहाँ पे भी आप फोर जी सिम कार्ड को यूज कर सकते हो। वैसे इस S8 ultra smart watch के बाद एक नया मॉडल भी आया है जो कि है S nine ultra smart watch, जिसमें फ्रंट साइड में और बैक साइड में दोनों साइड में हमें कैमरा मिलता है। इसकी कंपेयर में इस Dream Smartwatch में यहाँ पे हमें कोई भी कैमरा देखने को नहीं मिलता है। अगर आप S nine ultra dual camera smart watch और Dream Smartwatch का भी कंपेरिजन वीडियो देखना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। जैसे ही आप सब मिलके इस वीडियो पे वन थाउजेंड लाइक कंप्लीट करोगे तो मैं आपके लिए वो कंपेरिजन वीडियो लेके आऊंगा। और यहाँ से जो हम रिसेंट टैब को ओपन कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, तो यहाँ पे भी हम रिसेंट टैब को ओपन कर सकते हैं। Dream Smartwatch में अगर आपको थीम चेंज करना है तो यहाँ पे हमें थीम का भी ऑप्शन मिल जाता है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हम ऐप स्टाइल को भी चेंज कर सकते हैं। गाइस, किसी भी स्मार्ट वॉच को परचेस करने के बाद कई बार जो है हमें स्मार्ट वॉच में कई सारी प्रॉब्लम्स भी आ सकती है। तो अगर आपने S8 ultra smart watch purchase की है और उसके बाद यहाँ पे इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आपको यहाँ पे कोई भी वारंटी वगैरह नहीं मिलेगी, क्योंकि ये लोकल स्मार्ट वॉच है।
यही नहीं, अभी और सुनिए।
अगर इसमें कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आपको जो है खुद से ही रिपेयरिंग करवाना होगा।
और Fire Boltt Dream smart watch को परचेस करने के बाद हमें यहाँ पे वन ईयर वारंटी भी मिल जाती है। बाकी दोनों ही स्मार्ट वॉच में आप जो है कई सारे एप्लीकेशंस को भी डाउनलोड कर सकते हो। दोनों ही स्मार्ट वॉच में आप जो है यूट्यूब को भी चला सकते हो। अगर s8 ultra की बात करें तो यहाँ पे जो है थोड़ी सी हैंग होती है, आप देख सकते हैं। और ड्रीम स्मार्ट वॉच में आप देख सकते हैं काफी स्मूथ तरीके से इसे हम यूज कर सकते हैं। दोनों स्मार्ट वॉच में यहाँ पे हमें बैक साइड में सेंसर भी दिया है, देख सकते हैं मैंने यहाँ पे हाथ लगाया भी नहीं है, फिर भी यहाँ पे 50 के आसपास मेरा हार्ट रेट शो कर रहा है। और इसे जो है आप जब तक हाथ पे नहीं लगाओगे तब तक यहाँ पे कोई भी हार्ट रेट शो नहीं होगा। फिर भी आप देख सकते हैं यहाँ पे 93, 92 के आसपास जो है मेरा हार्ट रेट शो हो रहा है। तो s8 ultra smart watch को फुल चार्ज करने में दो घंटे का टाइम लेगी। उसके बाद जो है वाईफाई और कॉलिंग के साथ आप इसे चार से पाँच घंटे यूज कर पाओगे। इसके कंपेयर में ड्रीम स्मार्ट वॉच की बात करें तो इसे चार्जिंग करने में डेढ़ से दो घंटे का टाइम लेगी और उसके बाद जो है कॉलिंग और वाईफाई के साथ आप इसे पूरा एक दिन तक यूज कर पाओगे। और विदाउट कॉलिंग और वाईफाई के साथ अगर आप इसे यूज करोगे तो आप इसे नॉर्मली दो से तीन दिन तक चला पाओगे। गाइस इन दोनों स्मार्ट वॉच के अगर हम मेन पॉइंट की बात करें तो वो है इसकी price. S8 ultra smart watch हमें तीन से चार हजार के बीच में मिल जाती है, लेकिन इसके कंपेयर में ये जो ड्रीम स्मार्ट वॉच है ये हमें सात हजार के आसपास मिलती है। गाइस तो ये थी इन दोनों स्मार्ट वॉचेस का फुल कंपैरिजन रिव्यू। आपको इन दोनों स्मार्ट वॉचेस में से कौन सी पसंद है और आप कौन सी यूज कर रहे हो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। साथ में इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। मिलते हैं ऐसे एक नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।
अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।